हमारा 220 लोकेशन है।
220 लोकेशन है और 2000 रेस्टोरेंट है।
हाँ, 2000 रेस्टोरेंट है।
पेन पेपर लेके बैठना और ये समझना कि मेरे रेस्टोरेंट की सेल बढ़ाने के लिए क्या क्या इंपॉर्टेंट है।
जैसे बोलते हैं ना कस्टमर भगवान होता है, भगवान आपसे बात करना चाहता है, हाँ, फीडबैक के ज़रिए।
यस करेक्ट यस
आप सुन लो क्या बोलना चाहता है।
hundred percent. तब हम लोग भी हमेशा बोलते हैं कि जब भी कस्टमर का निगेटिव रिव्यू आएगा तो उसको फीडबैक समझो।
बिल्कुल, स्विगी, ज़ोमैटो हमारा बेस्ट दोस्त है, हमारा धंधा चलता है उन उनके ऊपर।
भी रेस्टोरेंट ओनर से बात करते हैं तो उनकी कंप्लेंट रहती है कि यार स्विगी जोमेटो हमें कुछ बताता नहीं है। पर जब मैं आपसे बात कर रहा था तो आपने बताया कि स्विगी जोमेटो आपका बेस्ट दोस्त है। हमारे ऑडियंस को ये बताइए कि स्विगी जोमेटो वाले मैनेजर को हमने क्या क्या मांगना चाहिए, हक से मांगना चाहिए। तो आप आप मुझे ये बता रहे हो कि मेरा खुद का रेस्टोरेंट है, जो मेरा फुटफॉल आ रहा है वो तो आते रहेगा, लेकिन मुझे आप एक्स्ट्रा ऑर्डर ला के दोगे स्विगी और जोमेटो से।
हाँ। हाँ। बिल्कुल। बिल्कुल।
लोग बोलते हैं कि जब भी कोई रेस्टोरेंट चालू करता है उसके 80% चांस है कि एक साल में तुम्हारा धंधा बंद हो जाएगा। बहुत हार्श रियलिटी है। यही प्रॉब्लम समझ के एक बंदे ने खुद का एक अनोखा बिजनेस मॉडल क्रिएट किया और उसने मास्टरी की कि किस तरीके से जो ऑनलाइन ट्रेंड चल रहा है, जो स्विगी जोमेटो का ट्रेंड चल रहा है, लोग घर बैठे ऑर्डर करते हैं, उस ट्रेंड को कैसे कैप्चर किया जाए और जो रेस्टोरेंट वाले हैं मेरी खुद की एक्सपर्टीज उन लोगों को कैसे दी जाए, उसका आज मास्टर क्लास होने वाला है। आपका अगर रेस्टोरेंट है और आप अगर स्ट्रगल कर रहे हो सेल करने के लिए तो आज का मास्टर क्लास जरूर देखना, पेन पेपर लेके बैठना और ये समझना कि मेरे रेस्टोरेंट की सेल बढ़ाने के लिए क्या-क्या इंपॉर्टेंट है। जब आप फोटो खींचते हो तो कैसी फोटो होनी चाहिए, जब आप आइटम का नाम लिखते हो तो कैसे आइटम का नाम होना चाहिए, ऐसी बारीक बारीक छोटी छोटी चीजें आज हमारे गेस्ट ने हमें बताई है। तो मिलते हैं और स्वागत करते हैं गौतम भाई का। गौतम भाई, आप स्विगी जोमेटो पे 220 रेस्टोरेंट चलाते हो, बहुत बड़ा काम करते हो, और मैं जब बाकी लोगों से मिलता हूँ तो स्विगी जोमेटो को हर कोई गाली ही देता है। आप मुझे ये बता दीजिए कि स्विगी जोमेटो पे कोई भी एक रेस्टोरेंट ओनर सबसे बड़ी गलती क्या करता है?
सबसे पहले ये बोलूँ कि 220 नहीं 2000 रेस्टोरेंट चलाते हैं, क्योंकि हमारा क्लाउड किचन होता है, एक जगह से 10 रेस्टोरेंट होते हैं, एक ही फूड कोर्ट जैसा।
करेक्ट, परफेक्ट,
हाँ, तो दो 200 लोकेशन है, 200 फिज़िकल लोकेशन है ऐसे ये रूम जैसा, वहाँ से 10 अलग-अलग तरीके के खाने बनते हैं, तो 2000 रेस्टोरेंट है।
हाँ जी, करेक्ट, परफेक्ट, हाँ।
हाँ, ये हमने पिछले 5-6 साल से चला रहे हैं, तो बहुत कुछ गलतियाँ किया, बहुत कुछ सीखा।
हाँ। हाँ।
हाँ, स्विगी, ज़ोमैटो में बहुत सारी चीज़ें हैं, कुछ-कुछ बेसिक चीज़ें होते हैं। मेन्यू जब डालते हो, फ़ोटो अच्छे होना चाहिए।
हाँ, राइट,
जैसे लोग बो बोलते हैं ना कि आदमी आँखों से खाता है।
हाँ।
खाना अच्छा दिखता है तो ज़्यादा खाता है, तो फ़ोटो अच्छे होने चाहिए, आइटम का नाम और डिस्क्रिप्शन अच्छा होना चाहिए। अगर लेट्स से आप नॉर्थ इंडियन चलाते हो, पूरा इंडिया में जो भी नॉर्थ इंडियन रेस्टोरेंट है उसका पनीर बटर मसाला एक होगा, एक दाल मखनी होगा, हाँ, एक गोभी आलू गोभी होगा।
हम्म।
ये मेन बेसिक बेस्ट सेलर जो होते हैं वो तो रखना ही पड़ेगा, क्योंकि कस्टमर तो वही खरीदने आता है।
हाँ। करेक्ट। यस।
और बाकी ट्वेंटी परसेंट आपके जो स्पेशलिटीज़ है वो रखना पड़ता है।
करेक्ट।
और ये बेस्ट सेलर्स का आपको डेटा मिलेगा स्विगी जोमेटो से, अगर पूछोगे तो वो लोग बताएंगे आपको।
हम्म। हम्म।
तो मेन्यू अच्छा होना चाहिए, मेन्यू का डिस्क्रिप्शन अच्छा होना चाहिए, इमेजेस अच्छा होना चाहिए और कॉम्बोस अच्छा होना चाहिए। आ, ये सब करोगे तो आगे बढ़ेगा धंधा।
इसको एक एक करके और डिटेल में अपन लेते हैं।
हाँ बिल्कुल।
आपने जब बताया कि ये तो चैट जीपीटी टाइप आंसर हो गया आपने दिया अभी कि फोटो अच्छे होने चाहिए।
हाँ, बढ़िया। हाँ हाँ।
अच्छे फोटो की डेफिनेशन आप मुझे बता दीजिए कि किस तरीके से मैं समझूं। मैंने पाँच हज़ार रुपये दिए किसी बंदे को, उसने फोटो निकाल के दे दिए। अब मैंने ज़िंदगी में पहली बार मेरे खाने के अच्छे फोटो दिखे, पर विथ कंपेयर टू अदर्स मेरे फोटो अच्छे आए कि नहीं आए, उसका क्या डेफिनेशन है?
ये खाना जो बनता है वही दिखाना चाहिए, कस्टमर को जो मिलेगा हाथ में उसी का फ़ोटो लगाना चाहिए।
हाँ। ओके।
हाँ, ऐसे नहीं है कि कहीं गूगल पे फ़ोटो मिल गया वो लगा दो, क्योंकि जब कस्टमर को खाना आता है, तुमने दिखाया और कुछ और बे, बेचा और कुछ, तो उसको अच्छा नहीं लगेगा।
हाँ। ओके। हम्म। हम्म।
तो ये रूल नंबर वन है कि हाँ हाँ हाँ।
परफेक्ट, मैं एकदम सहमत हूँ इस चीज़ से। बहुत सारे लोग ये गलती कर देते हैं कि मुझे पनीर बटर मसाला बेचना है तो दुनिया का जो सबसे अच्छा फोटो मुझे गूगल पे दिखेगा वही निकालेंगे।
हाँ। हाँ। हाँ।
उसमें गलती ये हो जाती है कि दस लोग सेम ही फोटो डाल रहे हैं और पता चल जाता है कि यार ये यूज किया हुआ है।
बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल।
जब खुद का डालते हो ऑथेंटिक होता है, और जब हाथ में जाएगा तभी सेम दिखेगा, तो रिव्यूज भी अच्छा आएगा।
बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल, राइट।
यस।
ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप बेच रहे हो दस रुपए का वाटर बॉटल या पचास रुपए का एक लीटर का वाटर बॉटल बेच रहे हो और उधर लगाया आपने दस रुपए वाटर बॉटल का फोटो।
हाँ। छोटा। हाँ, फोटो।
राइट? कस्टमर को जो दिखता है, जो आता है उसके हाथ में, वही आपको लगाना पड़ेगा।
हम्म।
वो ये गलती बहुत लोग करते हैं, जो गूगल पे मिल जाएगा फ़ोटो वो लगा दिया, बहुत अच्छा दिखने वाला फ़ोटो लगा दिया।
हम्म।
नहीं, आपका जो खाना है उसी को अच्छी तरीके से प्रेजेंट करो।
समझ। अब
बैकग्राउंड अच्छा होना चाहिए, आ, थोड़ा अच्छा प्लेट में दिखाओ, इतना ही।
तो बैकग्राउंड के बारे में भी लोग अलग अलग बोलते हैं। कोई लोग बोलते हैं कि व्हाइट ही बैकग्राउंड होना चाहिए, कुछ लोग बोलते हैं कि क्रीम कलर का बैकग्राउंड होना चाहिए। उसको उसमें क्या आप टिप्पणी करना चाहते हो?
सर इसमें तो कोई फोटोग्राफी वाले से पूछना चाहिए, बट हमारे हमारा एक्सपीरियंस यही बोलता है कि जनरली कॉन्ट्रास्ट कुछ रहेगा तो खाना अच्छा दिखेगा, तो बैकग्राउंड वाइट या ऑफ वाइट होगा और उसके ऊपर खाना आप लगा रहे हो तो वो कॉन्ट्रास्ट की वजह से पिक्चर अच्छा दिखेगा।
अच्छा। समझ।
बट इसमें तो मेरे से भी ज़्यादा एक्सपर्ट्स है जो फोटोग्राफी वाले हैं, तो उनसे पूछना चाहिए।
सही है। और आपको आपके पास कोई ऐसा पैरामीटर है कि मान के चलते कि आपने बताया कि हमने बहुत सारी गलतियाँ की इनिशियली, तो एक मैंने ऑर्डिनरी फ़ोटो डाला और एक अच्छा फ़ोटो डाला, तो मेरे क्लिक ऑन my item कितना बढ़ता है? ऐसा कुछ आपने कभी ए ए बी टेस्टिंग किया हुआ है?
तो वो थोड़ा मुश्किल है ऐसे टाइप का डेटा मिलना।
हाँ। ओके।
मेन्यू के अंदर कौन सा आइटम पे क्लिक होता है, इतना लेवल का डेटा थोड़ा मुश्किल है निकालना।
हाँ।
बट मैं एक और एग्जांपल बताता हूँ।
हाँ जी।
हमारा मेन ब्रांड है WarmOven, Bakery का ब्रांड है।
Yes. ओके.
आप कोई भी बेकरी का मेन्यू देखोगे, उनका 500 ग्राम्स का केक रहता है, 1 केजी का केक रहता है।
राइट.
हाँ, नॉर्मली ब्लैक फॉरेस्ट केक रहता है और या चॉकलेट का ट्रफल केक रहता है। ये फिक्स्ड है bakery में।
Yes, यस.
आप बेकरी बिजनेस नहीं, अगर ब्लैक फॉरेस्ट और चॉकलेट ट्रफल केक नहीं है तो आप बेकरी बिजनेस चला नहीं सकते हो।
अस्सी टक्का सेल वहीं से आएगा।
हाँ, वहीं से आएगा। हाँ, तो हमने क्या किया, आ, हमने एक प्रोडक्ट लॉन्च किया था बेंटो केक करके।
परफेक्ट। ओके।
बेंटो कोरियन बॉक्स होता है, वो साइज़ के, इतना छोटा वाला, हाथ में बैठता है वो वाला केक, टू फिफ्टी ग्राम्स वाला केक।
हम्म। ओके. ओके.
आ, क्यों लॉन्च किया था? हम पूरा देश में अगर बे, आ, केक बेचना है, 500 ग्राम का केक आपका फैमिली ने ख़रीदा समझ लो, चार लोग का, बहुत ज़्यादा होता है आपके लिए।
हम्म। यस.
उसमें आधा डस्टबिन में जाएगा या चार दिन और खाओगे, राइट?
हम्म। करेक्ट.
और आपने पैसा भी ज़्यादा दे दिया।
ज़्यादा दे दिया।
उससे अच्छा उसको अफोर्डेबल बनाओ, ऐसा वाला पानी बॉटल जैसा, हाँ, टेन रुपीज़।
हम्म। टेन रुपीज़ पानी बॉटल
वो पुराने ज़माने में दो रुपए का शैम्पू आता था, है ना, ऐसा टाइप का अफोर्डेबल केक, ताकि हर कोई छोटा चीज़ में आप सेलिब्रेट करो, Right?
करेक्ट. यस. Got it.
आप आज खुश लग रहे हो, घर जाके छोटा सा केक फैमिली के साथ खा लो।
तो हम्म।
नहीं तो पहले क्या होता था, चार या पांच बार आप साल में केक ऑर्डर करते थे।
हम्म।
तो ये वाला प्रोडक्ट हमने जब लॉन्च किया था, ये ये बेंटो केक कोरिया में बहुत फेमस था।
ओके.
तो बेंटो बेंटो बॉक्स करके आता है कोरिया में, छोटा सा बॉक्स, तो हमने इसको बेंटो केक करके नेम करके स्विगी जोमेटो में डाला था।
यस. ओके.
आ, और हमने आ, पहले एक गलती किया कि वो 250 ग्राम्स का केक है करके उसमें लगाया नहीं था।
ओके.
तो शुरुआत में प्राइस पॉइंट ठीक था, नॉर्मल केक से 60% प्राइस में बेच जाता था ये, तो बहुत सेल आते थे, पर हर हर कस्टमर कंप्लेन करता था कि बहुत छोटा केक मिला।
हाँ।
हाँ, आ, फिर हमने बोला कि 250 ग्राम्स करके लिख देते, पर कस्टमर लॉयर थोड़ी है कि हर कोई फाइन प्रिंट पढ़े, वो 250 ग्राम्स वो पढ़ नहीं रहा था, वापस वही प्रॉब्लम हुआ था।
परफेक्ट। हाँ। हाँ।
फिर तीसरी बार हमने क्या किया, फोटो एक किसी के हाथ में केक रखा और ऐसे दिखाया, तो आदमी को लगता है देख के कि केक हाथ में बैठता है, इतना ही साइज़ का मिलेगा।
ओके. परफेक्ट. Got it.
आ, उसके बाद से और उधर डिस्क्रिप्शन में बोला कि बर्गर साइज़्ड केक और हाथ में हाथ में केक का फ़ोटो है।
हम्म। ओह! इंटरेस्टिंग। करेक्ट।
इसके बाद से नेगेटिव रिव्यूज़ आना बंद हो गया क्योंकि जो दिख रहा है कस्टमर को वही मिल रहा है।
हम्म। करेक्ट। परफेक्ट।
हाँ, और ये हमारा अभी तो सबसे बढ़िया बिकता है ये वाला प्रोडक्ट, पर दो बार हमने गलती किया था।
करेक्ट. नहीं, मेरे ख्याल से धंधे में तो चीज़ें होती ही रहती है, पर वो लर्निंग करके मतलब हम लोग भी हमेशा बोलते हैं कि जब भी कस्टमर का नेगेटिव रिव्यू आएगा तो उसको फीडबैक समझो।
हाँ, बिल्कुल। हम्म, बिल्कुल।
उसने टाइम निकाला, पहले तो उसने तुम पे ट्रस्ट किया, तुमसे माल खरीदा, उसके बाद में उसको जो एक्सपेक्टेशन था तुमसे कि मुझे मतलब महारानी मिलने वाली है और उसके सामने तुम फटी मतलब फटीचर रखोगे तो दर्द होगा।
बिल्कुल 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 बिल्कुल। हम्म,
अब वो बता रहा है तुमको कि ये मेरा निगेटिव था, आपने उस फीडबैक को बहुत अच्छे से और बहुत इनोवेटिव तरीके से आपने प्रेजेंट किया।
हाँ हाँ। हम्म,
बहुत बढ़िया। मेरे ख्याल से एक बहुत अच्छी लर्निंग है कि जब भी हम लोग कुछ इनोवेशन करने के लिए जाते हैं ना, तो लोगों के परसेप्शन अलग-अलग हो सकते हैं उस इनोवेशन के लिए।
करेक्ट करेक्ट।
तुम्हें कस्टमर का परसेप्शन अलग-अलग तिकड़म लगा के सॉल्व करना होगा। ये गौतम भाई ने बहुत अच्छे से बताया। मतलब
हाँ बिल्कुल। जैसे बोलते हैं ना कस्टमर भगवान होता है, भगवान आपसे बात करना चाहता है, हाँ फीडबैक के ज़रिए आप सुन लो क्या बोलना चाहता है।
यस, करेक्ट, यस, hundred percent, hundred percent. और अ, मैं दाद देता हूँ आपके इनोवेशन के लिए। बहुत अच्छे से आपने इनोवेट किया प्रोडक्ट को। उसमें बहुत सारे लोग ऐसे रहेंगे कि जो इनोवेट करते हैं, पहली बार फेलियर हो गया तो बोलेंगे अरे ये नहीं चलता, ये नहीं चलता, छोड़ दो।
करेक्ट।
बट एज ए एंटरप्रेन्योर आपका काम ये होता है कि मैंने इनोवेशन लाया है, अगर माल बिक रहा है और अगर नेगेटिव फीडबैक आ रहा है तो मैं उसको फीडबैक को किस तरीके से कवर करके उसको बाजू में करूँ, मेरे माल को ज़्यादा प्रमोट करूँ, हीरो बनाऊँ।
नहीं नहीं बिल्कुल, मतलब फेल्यूर से ही तो आदमी सीखता है ना।
Perfect sir.
आप अगर स्पोर्ट्स फॉलो करते हो, Rahul Dravid, Roger Federer, Roger Federer ने अ, शायद मेरे हिसाब से 80-90% ऑफ मैचेस जीता होगा, पर पॉइंट्स कितना जीता होगा पता हो आपको?
हाँ, yes, यस,
Fifty fifty one fifty two percent of the points उसने जीता होगा।
that's it.
हाँ, that's it. So forty nine percent of the times he actually lost, he failed, but still he was a world class player, right?
Perfect, yes, number one player for so many years.
Number one player so many years, right?
Yes.
धंधा भी ऐसे ही है, कुछ ट्राई करो, गलती होता है, सीखो, राइट?
Hmm hmm.
ऐसे नहीं है कि गलती हो गया तो बंद कर दो धंधा।
क्या बात है, गोल्डन स्टेटमेंट है भाई।
हम्म,
धंधे तो धंधा है, धंधे में होते रहता है, धंधे में गलतियां होगी, धंधे में जो गलतियां होगी उससे सीखो और आगे बढ़ो।
हाँ, आगे बढ़ो।
सही है सर, आपने फोटो के लिए तो बहुत अच्छा इनोवेशन बता दिया। अब हम लोग आते हैं आइटम के नेम पे और डिस्क्रिप्शन पे, उसमें आपका क्या लर्निंग था?
आइटम का नेम में भी एक लर्निंग है। वही बेकरी का ही एग्जांपल लेते हैं।
यस
हाँ। अ, सबसे ज़्यादा बिकता है ब्लैक फॉरेस्ट केक।
यस
हाँ, पूरा इंडिया में जो भी बेकरी आप ले लो उसके पास ब्लैक फॉरेस्ट केक तो पक्का होता है।
हाँ। हंड्रेड परसेंट
हाँ, तीस साल पहले था, तीस साल बाद में भी रहेगा, कश्मीर में भी रहेगा, कन्याकुमारी में भी रहेगा।
यस
हाँ, that is the golden rule of bakery business. हमने बीच में क्या किया, थोड़ा पॉश बनाने का कोशिश किया था।
हाँ।
ब्लैक फॉरेस्ट केक को हमने ब्लैक फॉरेस्ट गेतो करके नेम किया था।
हाँ।
पहले मुझे ही उसको प्रोनाउंस करना नहीं आता है, स्पेलिंग ही G A T E A U X, French, कुछ फ्रेंच नाम था।
हाँ हाँ।
अभी कस्टमर जो ब्लैक फॉरेस्ट केक जो देख रहा है, ये सब देख के उसको पहले क्या प्रोडक्ट है प्रोनाउंस करना नहीं आता, फिर समझ में नहीं आता क्या है।
हम्म। करेक्ट।
हाँ, तो हमारा वो प्रोडक्ट का आ, सेल कुछ दिन तक ड्रॉप हो गया था।
ड्रॉप हो गया।
तो बिगेस्ट लर्निंग यह था कि यार आ, आप जो कैटेगरी कुजीन बेच बेच रहे हो उसमें कुछ स्टैंडर्ड नाम रहते हैं।
हम्म।
ब्लैक फॉरेस्ट केक को ब्लैक फॉरेस्ट केक ही बोलो, ज़्यादा इनोवेटिव मत बनो। हाँ, पनीर बटर मसाला को पनीर बटर मसाला ही बोलो, हाँ, क्योंकि कस्टमर उसी को ढूंढ रहा है, कस्टमर को और कुछ फैंसी नहीं चाहिए।
<laughs> हाँ। करेक्ट। राइट।
स्पेशली ये Swiggy Zomato ऑनलाइन डिलीवरी में, ये तो कन्वीनियंस का है, घर में बैठ के खाना चाहिए, जो मुझे मालूम है वही मैं ऑर्डर करूँगा।
हम्म। करेक्ट।
तो हमने तो नेमिंग में सबसे बड़ा लर्निंग यही था कि ज़्यादा फैंसी मत बनो, जो मार्केट में चलता है वही नाम रखो, उसी से सब चलता है।
हम्म। सही है। नहीं, बहुत सारे लोग ये गलतियाँ करते हैं कि उनको लगता है कि मार्केट में बॉलीवुड चलता है, मार्केट में क्रिकेट चलता है, तो अलग-अलग नाम रखना चालू कर देंगे कि सनी लियोन पानीपुरी या फिर करीना पाव भाजी।
हाँ, हाँ,
नहीं करना चाहिए, जो चलता है वही चलने देना चाहिए।
ये सब हाँ,
और मैं हमेशा लोगों को यही बोलता हूँ कि जब भी तुम कुछ नया सोचने के लिए जाओ तो ऐसा मत सोचो जो कि करंट तुम्हारा जो कस्टमर बेस है उससे सौ प्रतिशत अलग है। मैं अगर मुंबई में ये बोलूँगा कि मुझे कोरिया की कोई चीज़ बेचनी है या फिर टैकोस बेचने हैं, तो बहुत कम ऐसे कस्टमर रहेंगे जो टैकोस खाने के लिए आएंगे।
बिल्कुल,
पर वही अगर तुम मुंबई में ये बोलोगे कि मैं पाव भाजी और वड़ा पाव बेचता हूँ, तो लाइन लग जाएगी।
बिल्कुल, बिल्कुल।
तो तुम्हारा इनोवेशन फाइव परसेंट का होना चाहिए या टेन परसेंट का होना चाहिए कि जो लोग एक्सेप्टेंस उनका अच्छा रहे।
हम्म।
अ- अगर तुम उसको दुनिया से कुछ अलग दे दोगे तो शायद वो एक्सेप्ट ही ना करे,
हाँ, मतलब
टच ही ना करे।
तुम्हारे लिए मत करो इनोवेशन, कस्टमर के लिए करो, राइट?
हाँ। कस्टमर के लिए इनोवेशन करो, सही है। और डिस्क्रिप्शन में, डिस्क्रिप्शन का एसईओ के लिए कुछ हेल्प होता है क्या स्विगी ज़ोमैटो में?
मेरे हिसाब से उतना नहीं होता है, मेरे हिसाब से उतना नहीं होता है।
ओके।
तीनों, ये तीन जो पैरामीटर्स हमने बात किया, फोटो, नेम और डिस्क्रिप्शन, इन तीनों में से डिस्क्रिप्शन सबसे लोएस्ट लास्ट है।
हाँ। सबसे लास्ट, सबसे लोएस्ट।
हाँ,
तो डिस्क्रिप्शन किस तरीके से एक मिनट में अगर बताना हो तो?
डिस्क्रिप्शन थोड़ा सा कस्टमर को पता चलना चाहिए कि ये प्रोडक्ट क्या होता है। हाँ हाँ।
अच्छा, चैट जीपीटी यूज़ करके डालना चाहिए कि खुद लिखना चाहिए?
अभी तो लोग चैट जीपीटी यूज़ करके डालते हैं, शुरुआत में तो खुद लिखते थे।
ओके। खुद ही लिखना पड़ता था, समझ गया।
हाँ।
अभी आपने बोला कि बेस्ट सेलर आइटम अपने पास होना चाहिए, तो बेस्ट सेलर आइटम को जब हम लोग मेनू में लिखते हैं या फिर हम लोग मेनू इंजीनियरिंग, मैं ओवरऑल मेनू इंजीनियरिंग की बात करता हूँ, जब हम लोग किसी बेकरी के लिए या फिर किसी रेस्टोरेंट के लिए मेनू इंजीनियरिंग करने के लिए जाते हैं, तो सबसे पहले आप, आपके दिमाग में, आपने अभी 2000 रेस्टोरेंट चला रहे हो आप, आपके दिमाग में मेनू इंजीनियरिंग बोलने के बाद क्या आता है?
हाँ। या पहले तो देखो कि कितना आइटम होना चाहिए, कितने कैटेगरी होना चाहिए।
ओके।
हाँ हाँ,
ओके, क्या थंब रूल है, कितने कितने कैटेगरी होनी चाहिए, कितने आइटम होने चाहिए?
मोटा मोटी I think seven into twelve या ट्वेल्व इंटू सेवन का कुछ थंब रूल है कि basically seven items twelve categories या ट्वेल्व आइटम्स सेवन कैटेगरीज।
ओके। क्या बात है, परफेक्ट।
हाँ, क्योंकि उसके बाद तो कोई आदमी इतना स्क्रॉल करके नहीं देखता है।
हाँ।
मेरे हिसाब से पहला स्क्रीन में ही या दूसरा स्क्रीन में ही मेजॉरिटी सेल वहीं से आ जाता है।
हाँ।
सबसे नीचे जो डालते हो ना प्रोडक्ट, वो बिकता नहीं है।
हाँ, हाँ।
हमारा ही खुद का एक्सपीरियंस है।
हाँ, हाँ।
एक ज़माने में बेकरी में हमारा एक छोटा सा आइटम था रेड वेलवेट शॉर्ट करके।
ओके।
रेड वेलवेट का केक का एक बॉल जैसा बना दिया, उसके ऊपर चॉकलेट है, आ, तो बहुत अच्छा बिकता था।
हाँ। यस।
फिर हमने स्विगी ज़ोमैटो के मेन्यू में आ, कुछ दिन बाद उसको सबसे नीचे लगाया, प्राइस कम था।
क्योंकि प्राइस कम रहेगा, पच्चीस रुपए का।
हाँ करेक्ट, बिल्कुल राइट।
<laughs>
तो बिकना ही बंद हो गया। एक ज़माने में बेस्ट सेलर था, तो मेन्यू में प्लेसमेंट जो जो नॉर्मल किराना शॉप में जो बोलते हैं ना, जो दिखता है वो बिकता है, यहाँ पे भी वही है, जो दिखता है वो बिकता है।
हम्म, हम्म। हाँ। बिकता है, यस।
पर आदमी सिर्फ पहला दो स्क्रॉल या तीन स्क्रॉल देखता है, उसके बाद तो देखता नहीं है कुछ।
हाँ।
कोई किसी के पास उतना टाइम नहीं है कि जाग के सबको देख।
समझ गया। जाके सब कुछ हंड्रेड परसेंट देखे, समझ गया।
हाँ हाँ हाँ।
तो कैसे फिर जब मैं मेनू इंजीनियरिंग करूँ तो सबसे जो पहले पहला जो मेरी कैटेगरी है, क्या मैंने उसको बेस्ट सेलर कैटेगरी रखना चाहिए हमेशा, ताकि हाँ।
हाँ, आइडियली तो बेस्ट सेलर ही रखना चाहिए, क्योंकि आपके कस्टमर को वही अच्छा लगता है, आपको सबसे बढ़िया रेटिंग वही प्रोडक्ट से मिलता है, तो उसको सब आपको प्रमोट करना चाहिए।
ओके। हम्म। ओके।
हाँ,
तो कॉम्बो में भी मैं ऊपर ही रखूँ?
ऊपर ही रखो, अगर कॉम्बो में बेस्ट सेलर्स है तो उसको भी ऊपर ही रखो।
तो प्राइसिंग अगर ज़्यादा रहेगा मेरे बेस्ट सेलर का, यूजुअली हम लोग जब भी किसी रेस्टोरेंट में जाते हैं तो आप सबसे पहले देखोगे कि पहले पेज पे दस रुपए के, बीस रुपए के, तीस रुपए के आइटम रहते हैं, जैसे चाय रहेगा, इडली रहेगा, वड़ा रहेगा, और फिर जो मेन कोर्स रहता है वो थोड़ा अंदर वाले साइड में रहता है। स्विगी जोमेटो पे क्या करना चाहिए?
तो देखो ये अ, अगर आप नया रेस्टोरेंट खोल रहे हो, एकदम नया हो, नया मार्केट है, नया एरिया में खोला, आपका ब्रांड का उधर किसी को पता नहीं है, तो शुरुआत में आपको ऊपर में सस्ते वाले रख के कस्टमर को लाना चाहिए, है ना?
हाँ। हाँ। यस। यस। हम्म। यस।
हाँ, तीन चार महीने के बाद या समझो छः महीने के बाद आपका थोड़ा उधर एस्टेब्लिश हो गया, रोज़ थोड़ा बहुत ऑर्डर आ रहे हैं, रेटिंग वेटिंग अच्छा है, कस्टमर से पता चला कि लोग क्या खा रहे हैं, क्या खरीद रहे हैं, तभी उसको उल्टा करो।
हम्म। करेक्ट। हम्म।
आ, आपका जो बेस्ट सेलर है, थोड़ा महंगा वाला प्रोडक्ट है, ऊपर डालो।
करेक्ट।
हाँ।
तो इसकी फ्रीक्वेंसी क्या होनी चाहिए? हर नब्बे दिन बाद हमने ये स्टडी करना चाहिए डेटा निकाल के कि मेरा कौन सा आइटम ज़्यादा बिक रहा है उसको ऊपर डालना चाहिए, या जैसे मेरा चल रहा है वैसे ही चलने देना चाहिए? क्या मेरा रेटिंग गड़बड़ा जाता है अगर मैं ज़्यादा ऊपर नीचे करूँगा आइटम्स को तो?
नहीं नहीं, रेटिंग कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है, पर इसको करना चाहिए हर नब्बे दिन में, आ, उससे आपका ही फ़ायदा होगा।
ओके।
क्योंकि जो आपको लगता होगा कि ये ये बॉटल ही ले लो, ये बॉटल ज़्यादा बिक रहा है, लग रहा होगा, पर डेटा देखोगे तो पता चलेगा कि बिल्कुल ही नहीं बिक रहा है, तो इसको नीचे कर प्रो, प्रमोट नहीं करना चाहिए।
ओके। हम्म। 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 करेक्ट। हम्म।
आपको लग रहा होगा आपको आपका सबसे नीचे वाला प्रोडक्ट ज़्यादा बिक रहा है, हाँ, और कस्टमर उसको अच्छा रेटिंग भी दे रहा है, तो उसको ऊपर डालना चाहिए।
हम्म। हम्म। समझ गया। तो स्विगी जोमेटो क्या मुझे मेरा सर्च वॉल्यूम भी देता है?
हाँ, सब कुछ देता है।
क्या क्या देता है स्विगी जोमेटो? क्या क्या मांगना चाहिए?
आप स्विगी
क्योंकि जब हम लोग यूजुअली किसी भी रेस्टोरेंट ओनर से बात करते हैं तो उनकी कंप्लेंट रहती है कि यार स्विगी जोमेटो हमें कुछ बताता नहीं है। पर जब मैं आपसे बात कर रहा था तो आपने बताया कि स्विगी जोमेटो आपका बेस्ट दोस्त है। आप मुझे ये, हमारे ऑडियंस को ये बताइए कि स्विगी जोमेटो वाले मैनेजर को हमने क्या क्या मांगना चाहिए, हक से मांगना चाहिए?
स्विगी ज़ोमैटो हमारा बेस्ट दोस्त है, हमारा धंधा चलता है उनके उनके ऊपर।
करेक्ट।
हाँ, हमारे जैसे बहुत लोग हैं, जो भी रेस्टोरेंट वाला बोलता है कि स्विगी ज़ोमैटो से आ, उसका कुछ फ़ायदा नहीं होता है, वो भी मेरे हिसाब से सही नहीं है।
हाँ जी।
हाँ, उस पर बाद में बात करते हैं।
यस।
पर आपने जो पूछा ना कि ट्रैफिक का डेटा देता है कि नहीं, स्विगी ज़ोमैटो आपका पूरा पूरा ट्रैफिक का डेटा देता है, वो बोलते हैं कन्वर्जन फनल।
हम्म। ओके.
शुरू होता है जितने लोग आपका मेन्यू, आप स्विगी ज़ोमैटो का ऐप खोलोगे तो उस पर आपका रेस्टोरेंट का नाम आता है, वो सबसे शुरुआत है।
करेक्ट.
हाँ, फिर उसको क्लिक करोगे तो कोई आदमी मेन्यू देखता है, तो दैट उसको बोलते हैं मेन्यू ओपन, कितने लोग ने आपका मेन्यू देखा।
यस. यस. करेक्ट.
हाँ, उसके बाद सौ में से समझ लो पच्चीस लोग ने वो मेन्यू में से किसी आइटम को कार्ट में डाला हाँ।
हम्म। हम्म।
उसको बोलते हैं मेनू टू कार्ट हाँ।
करेक्ट.
फिर कार्ट में जब डालने के बाद शायद उसको प्राइस अच्छा नहीं लगा डिस्काउंट अच्छा नहीं लगा, कोई और चार्ज अच्छा नहीं लगा तो पच्चीस में से समझ लो एक पंद्रह लोग छोड़ देते हैं हाँ।
ओके.
तो दस लोग हाँ कार्ट अबेंडन कर देते हैं।
Cart abandon.
फिर दस लोग बच गया, आपको कार्ट में से ऑर्डर किया हाँ।
करेक्ट.
फिर ऑर्डर के बाद पेमेंट करते हैं हाँ।
यस.
पेमेंट लेवल पे तो आज के दिन पे टेक्नोलॉजी इतना एडवांस हो गया कि फेलियर उतना नहीं होता है, पर कार्ट में से जो कार्ट में पच्चीस लोग डाला, उसमें से पंद्रह लोग ने छोड़ दिया तो दस लोग ने आपको ऑर्डर दिया।
राइट. हम्म। हम्म।
ये सब पूरा डेटा आपको स्विगी जोमेटो वाले देते हैं।
सर मेरा तो अनुभव उल्टा रहा है। हमारे पास भी बहुत सारे स्विगी ज़ोमैटो वाले लोग हैं और फिर वो बोलते हैं कि यार वो मुझे बेसिक रिपोर्ट नहीं दे रहा है कि मेरा दिन का सेल कितना हुआ और उस सेल में क्या क्या बिका, ये तक भी रिपोर्ट स्विगी ज़ोमैटो वाले नहीं देते, ऐसे हमारे कस्टमर्स बोलते हैं। उस उनको आप क्या बोलना चाहते हो?
सर सबके पास स्विगी और जोमेटो का पार्टनर ऐप या मर्चेंट ऐप रहता है हाँ।
यस है।
और वो पार्टनर ऐप या मर्चेंट ऐप आपको खोल के देखोगे तो दिन का सेल का डेटा मिल जाता है, कितना बिका, अमाउंट दिख रहा है हाँ।
बट वो खाली अमाउंट दिखाता है, पर उसमें मेरा कौन सा आइटम कितना बिका और उसमें से कितना डिस्काउंट गया वो नहीं दिखाता है।
जो आइटम बिका वो शायद दिखाता है, नहीं तो आपका अकाउंट मैनेजर से पूछोगे तो मिल जाएगा।
हाँ।
वैसे भी जो आ, बिक जो अमाउंट जो बिका है वो आपका पॉस सिस्टम में तो पता चलेगा हाँ।
हाँ। हाँ।
ईज़ो यूज़ करते हैं लोग तो उसमें आइटम तो आएगा, तो वहाँ से हिसाब रख सकता है आदमी।
करेक्ट। हाँ। हम्म। नहीं, इसमें क्या होता है ना कि अभी ईज़ो में स्विगी ज़ोमैटो का इंटीग्रेशन नहीं है, तो वो लोग क्या करते हैं, स्विगी और ज़ोमैटो के लिए दिन भर का एक ही बिल मारते हैं कि आज मेरा स्विगी पे तीन हज़ार रुपये का धंधा हुआ, आज मेरा ज़ोमैटो पे दस हज़ार रुपये का धंधा हुआ।
हाँ।
उसमें उन्हें ये चाहिए होता है कि मेरा आइटम कितना बिका, वो वाला नहीं देते हैं। अब आपका क्या बड़ा स्केल है, दो हज़ार रेस्टोरेंट है, दो सौ बीस लोकेशंस है, आपको मिलता रहेगा, बट जो छोटे दुकानदार है उनको नहीं मिलता है। पर भाई एक चीज़ ज़रूर करना, अपना जो भी मैनेजर है उसको पकड़ो, उसको बैठा, उसको खाना पीना खिलाओ और सारा का सारा डेटा ले लो उससे, क्योंकि सर को तो मिलता है तो आपको भी मिल ही जाए, मिल ही जाएगा।
मिलना चाहिए, मिलना पर उसके पहले मैं ये भी बोलता हूँ कि अगर ईज़ो में एक ही बिल मारते हैं पूरा दिन का, उससे बेहतर है कि एक एक हर एक आइटम का, हर एक ऑर्डर का अलग से बिल मारना अच्छा ही होगा उनके लिए भी।
हाँ। हाँ, अच्छा ही होगा।
हाँ।
हर किसी का अपना अपना तरीका रहता है कि मतलब अगर बहुत ज़्यादा रश है तो फिर रात को एक ही बार मार देते हैं, या फिर क्योंकि बहुत सारे रेस्टोरेंट में ऐसा होता है कि मेरा फुटफॉल भी चल रहा है, ऊपर से ऑर्डर भी आ रहा है, तो ऑर्डर अलग तरीके से प्रोसेस हो जाता है, फटफट फटफट निकाल देते हैं, फिर रात को एक ही बिल मारेंगे तो गल्ला मैच हो जाता है, बस इतना ही है।
हाँ हाँ। हाँ हाँ। बिल्कुल। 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 हाँ, हाँ, बिल्कुल।
अब सर आते हैं अपन दूसरे इस पे, आपने एक चीज़ बोली थी कॉम्बो।
हाँ।
कॉम्बो किस तरीके से क्रिएट करने चाहिए, क्या लॉजिक, क्या इंजीनियरिंग हमने कॉम्बो में क्रिएट करनी चाहिए जिससे कि मेरा एओवी बढ़े, मेरा क्रॉस सेल भी हो जाए।
देखो नॉर्मली कॉम्बो सबसे अच्छा जो बनाते हैं ना, आप जाके मैकडोनल्ड्स या बर्गर किंग देखो, पूरा दुनिया में कॉम्बो बनाते हैं और सबसे अच्छा उनका लॉजिक रहता है।
हाँ। हाँ। यस। करेक्ट।
एक बर्गर होता है, बर्गर प्लस फ्राइज़ का एक कॉम्बो होता है, burger plus fries plus Coke का एक कॉम्बो होता है।
हम्म। फ्राइज, कोक का एक कॉम्बो।
हाँ, और जब स्पेशली ऑनलाइन देखोगे तो पहले एक बर्गर दिखाते हैं, फिर आप क्लिक करोगे तो आप फिर दिखाते हैं कि फ्राइज़ ऐड करना है या बर्गर ऐड करना है या चीज़ ऐड करना है या पेप्सी कोक ऐड करना है।
हाँ। करेक्ट। यस।
तो आप कस्टमर को टेम्प्ट कर रहे हो कि पहला वाला तो आपने खा ऑर्डर कर लिया, डिसाइड कर लिया, अभी बर्गर के साथ फ्राइज़ खाओगे क्या?
यस। हाँ।
तो थोड़ा टीज़ कर रहे हो, आप सेल करके कॉम्बो बना रहे हो, वो एक तरीका होता है।
समझ हाँ।
दूसरा अ, होता है कि फिक्स्ड कॉम्बो, मतलब कस्टमर इतना चॉइस कुछ चॉइस नहीं है कस्टमर के पास।
हाँ। हम्म हम्म।
कस्टमर को बस आपने बोल दिया कि ये तीन आइटम मिलेगा, इसका दाम इतना होगा, तो वो दूसरा टाइप का कॉम्बो है।
हम्म समझ गया। करेक्ट।
क्योंकि दोनों तरीके के कस्टमर होते हैं।
हाँ। करेक्ट।
एक होता है जो आदमी मेन्यू खोल के चूज़ करना चाहता है, उसको सिर्फ उसको लग रहा होगा कि मैं बर्गर खाऊंगा आज, पर आपने थोड़ा उसको टीज़ कर दिया तो उसने फ्राइज़ भी ऑर्डर कर लिया।
चूज़ करना चाहता है खुद। हम्म।
ऐसा टाइप का एक कस्टमर। दूसरा होता है पक्का क्लियर है अपने दिमाग में कि आज मुझे बर्गर, फ्राइज़ और पेप्सी पीना ही है, पीना है।
समझ गया।
तो दोनों को अपील करना चाहिए कॉम्बो में।
दोनों को भी अपील करना है।
हाँ।
ये तो सबने देखा हुआ है कि किस तरीके के कॉम्बो बनते हैं बर्गर किंग और इसके लिए, बर्गर्स के लिए।
हम्म।
आप मुझे नॉर्थ इंडियन और साउथ इंडियन के लिए थोड़ा सा बता दीजिए या फिर बेकरी के लिए बता दीजिए कि किस तरीके के कॉम्बो बनते हैं, किस तरीके के कॉम्बो चलते हैं और डेटा ड्रिवन डिसीजन कैसे लिया जाए।
देखो साउथ इंडियन का ही लेते हैं ना, बैंगलोर से हूँ तो साउथ इंडियन ज़्यादा खाता हूँ।
हाँ। यस।
तो साउथ इंडियन में आप अ, इडली के साथ वड़ा डाल सकते हो कॉम्बो में।
हाँ हाँ।
हाँ, अलग अलग तरीके के चटनी या सांभर डाल सकते हो कॉम्बो में।
ओके।
हाँ, या नॉर्मली साउथ इंडियन Restaurants में एक अ, अ, क्या बोलते हैं उसको, मिनी टिफ़िन का पैक रहता है, वो भी एक कॉम्बो हो गया।
ओके।
डोसा, एक छोटा सा डोसा, हाँ, कुछ वो उसके साथ एक इडली और एक वड़ा और एक डोसा का एक कॉम्बो हो गया।
बिसी बात आता है थोड़ा सा। हाँ। ओके।
हाँ, तो ऐसे कुछ ट्राई कर सकते हो कॉम्बो। हाँ।
हम लोग इंजीनियरिंग किस तरीके से लगाए या फिर जब हम लोग ने मेनू इंजीनियरिंग की बात कर रहे थे तो उसमें से क्या ऐसा आपने जिस तरीके का सेवन बाय ट्वेल्व का रूल दिया था, ऐसा कुछ रूल है क्या कॉम्बो बनाने के लिए कि मैं डेटा से निकाल सकूँ कि ये मेरा आइटम नहीं बिकता है तो इसको कॉम्बो बना के मैं बेचूँ, या फिर ये मेरा High value low low CAC वाला प्रोडक्ट है, जैसे अगर मैं बेवरेजेस में चले जाऊँ तो नींबू शरबत भी अगर डाल दिया, बनाने का कॉस्ट एक रुपए का है लेकिन पचास रुपए का बिकता है, हाई मार्जिन आइटम हो गया, वो कैसे हम लोग पता करें?
बिल्कुल। बिल्कुल। नहीं देखो अ, कॉम्बो एक तो कर सकते हो कि आपको एओवी बढ़ाने के लिए कॉम्बो कर सकते हो।
यस
हाँ। अ, दूसरा ये हो गया कि मार्जिन बढ़ाने के लिए कॉम्बो बना सकते हो, जैसे आपने बोला कि अ, बर्गर है जिसमें सिर्फ़ आपका 10% मार्जिन है समझ लो, उतना होना नहीं चाहिए पर 10 समझ लो।
यस करेक्ट हाँ हाँ
पर नींबू शरबत है ₹1 में बनाए और 50 में बेचा, तो आपका मार्जिन बढ़ गया।
करेक्ट बढ़ गया।
तो ये ये आपको डिसाइड करना होगा कि आप कॉम्बो किस चीज़ के लिए कर रहे हो।
हम्म।
एओवी बढ़ाने के लिए तो सारे बेस्ट सेलर्स को मिक्स करके बेचो क्योंकि एओवी भी बढ़ेगा, कस्टमर का फीडबैक और रेटिंग भी अच्छा होगा और फ़ायदा होगा अ, एक तरीके से।
हम्म। हम्म हम्म सही है। करेक्ट यस
दूसरा हो गया आपका अ, थोड़ा-सा बेस्ट सेलर है पर उसमें मार्जिन थोड़ा कम है, उसके साथ थोड़ा लोएस्ट सेलर जिसमें मार्जिन ज़्यादा है उसको मिक्स करो तो आपका मार्जिन अच्छा हो गया।
हम्म। हम्म हम्म। हाँ
पर बेस्ट सेलर है उसमें मिक्स में तो कस्टमर फीडबैक भी अच्छा होगा।
करेक्ट
पर ऐसा नहीं होना चाहिए कि सबसे जो अ, घटिया प्रोडक्ट है हाँ, अ, उसके साथ आप कॉम्बो बनाओ, तो उसमें कोई फ़ायदा नहीं होगा क्योंकि कस्टमर आपका रेटिंग गिराएगा।
हाँ हाँ रेटिंग गिरा देगा।
हाँ, पहले तो मैं यही बोलता हूँ कि जैसे आप पहले बो बात कर रहे थे हर 90 दिन में या हर 60 दिन में जो बिकता नहीं है वो प्रोडक्ट को आपको हटा दो हटा दो।
हम्म हटा दो हटा दो। हम लोग उसको बॉटम बॉक्सिंग बोलते हैं।
हाँ।
हम लोग मतलब हमारे यहाँ पे जब भी कोई आता है कंसल्टेशन के लिए तो हम वही बताते हैं, जो चीज़ें नहीं बिक रही है ना, जो नीचे का टेन परसेंट है उसको तो हटा ही दो, रखना ही नहीं है।
हुँ। हटा ही दो।
कितना भी लोग यूजुअली क्या करते हैं कि अरे यार मैंने बहुत प्यार से बनाया, ये मैंने कोरियन मिस्सी भात बना दिया कि उसका कोरिया का भी थोड़ा सा टेस्ट है और साउथ इंडियन का भी टेस्ट है, मैंने उस पर तीन साल लगा दिए तब जाके अच्छा बना है, मुझे तो अच्छा लगता है।
बिल्कुल। हाँ।
तो भाई तेरे को अच्छा लगता है, तेरे कस्टमर को अच्छा नहीं लगता है ना, तो धंधे में दिल मत डालो।
करेक्ट। करेक्ट। करेक्ट, करेक्ट। बिल्कुल, सही बोला सही बोला।
<laughs>
खाने के धंधे में लोग दिल बहुत ज़्यादा डालते हैं और इसीलिए हाँ, नुकसान धंधा नहीं होता है।
हाँ नुकसान उठाते हैं,
हाँ।
धंधा नहीं होता है। तो मतलब दिल और दिमाग धंधे में डालो, बट किसी एक आइटम के लिए मत डालो, क्योंकि वो आइटम अगर तुम्हारा सारा का सारा प्रॉफिट खा के जा रहा है ना, तो तुम्हारे बीवी बच्चे हैं जो सफ़र कर रहे हैं, तुम्हें तो खुशी मिल रही है कि अरे चलो यार मैंने कुछ इनोवेशन लाया, मैंने कुछ तिकड़म लगाया, कुछ अच्छा बनाया।
हाँ।
अरे भैया तेरे जब तुम मीज़ो का रिपोर्ट खोलते हो आइटम वाइज रिपोर्ट में, वो उसमें अगर टॉप टेन में नहीं है तो तुमने कितना भी अच्छा बनाया हुआ हो, मेरे लिए वो काम का नहीं है, क्योंकि धंधा पैसा बोलता है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
गला बजना चाहिए, बस।
<laughs> ये क्या है सर? ये गल्ला गल्ला बजना चाहिए मतलब?
पैसा आना चाहिए, ऑर्डर आना चाहिए, प्रॉफिट आना चाहिए हर दिन। दिल से धंधा नहीं चलेगा, मतलब दिल से प्रोडक्ट मत बनाओ, दिल से धंधा चलाओ।
क्या बात है, क्या बात है! एकदम गोल्डन स्टेटमेंट बोल दिया आपने कि गल्ला बजना चाहिए।
हाँ।
सही है। अ, सर अभी हम लोग मतलब आपने सारी पॉइंट्स कवर कर लिए कि किस तरीके से फ़ोटोज़ आइटम का नाम और एओवी वगैरह बढ़ाने का है।
करेक्ट।
मैं अभी आपके बिज़नेस पे आता हूँ। आपने बोला कि आपके 2000 रेस्टोरेंट है, 220 जगह है। आप आपके बिज़नेस के बारे में थोड़ा-सा बताइए मुझे।
हम्म। हमारा मेजॉरिटी बिजनेस Swiggy Zomato पे चलता है।
अच्छा, उ- उ- उससे पहले आपका बिज़नेस का नाम बता दीजिए।
हाँ बिल्कुल।
आप आपका बिज़नेस का नाम क्या है? और आप जब ये 2000 रेस्टोरेंट की बात करते हो तो ये क्या है 2000 रेस्टोरेंट? मेरे ख्याल से जोमेटो के कितने हैं अभी साढ़े चार हज़ार रेस्टोरेंट है? साढ़े चार हज़ार लोकेशन है?
जोम
सॉरी डोमिनोज के।
नहीं नहीं। हाँ।
डोमिनोज के अभी साढ़े चार हज़ार रेस्टोरेंट है?
हाँ वो करीब उतना ही है।
करीब उतना ही। और आपके दो हज़ार है।
हाँ या नहीं हाँ करीब लोकेशन है जोमेटो डोमिनोज को डोमिनोज को तीन हज़ार लोकेशन होगा।
लोकेशन है। ओके।
हमारा 220 लोकेशन है।
220 लोकेशन है और 2000 रेस्टोरेंट है।
हाँ 2000 रेस्टोरेंट है।
परफेक्ट।
हाँ।
क्या है आपके कंपनी का नाम?
हाँ हमारा कंपनी का नाम Kouzina है।
ओके।
हाँ Kouzina का मतलब किचन है ग्रीक में।
अच्छा।
हाँ, हमने वहाँ से निकाला था नाम।
सही है।
आ, हम क्लाउड किचन चलाते हैं। क्लाउड किचन मतलब ये रेस्टोरेंट है पर जिसमें लोगों को बैठने के लिए जगह नहीं होता है।
ओके।
कस्टमर ऑर्डर कर सकता है पर ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के through.
हम्म। Okay.
Swiggy Zomato O N D C आज के दिन पे ओला बहुत कर रहा है Ola Eats Magic Pin Thrive ये कोई भी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म होगा वहाँ पे मेन्यू दिखता है और कस्टमर ऑर्डर कर सकता है वहाँ से।
Okay. Ola Eats. हम्म। यस. परफेक्ट.
ई कॉमर्स बिजनेस है उस हिसाब से कैटलॉग ऑनलाइन है ऑर्डर करेगा कस्टमर तो उसके घर के पास जो किचन होता है वहाँ खाना बनता है और स्विगी या जोमेटो या ओएनडीसी का कोई डिलीवरी बॉय उसको डिलीवर करके।
Hmm. यस. सर आपने बताया कि आप Swiggy Zomato पे बेचते हो और आपने एक बार मुझे ये भी बोली थी कि आप रेस्टोरेंट वाले को भी हेल्प करते हो।
हाँ। हाँ।
जो एग्जिस्टिंग रेस्टोरेंट वाले हैं, जो स्ट्रगल कर रहे हैं, जिनका सेल्स नहीं बढ़ रहा है, उनको भी आप हेल्प करते हो।
हाँ। हाँ।
वो कैसे करते हो?
समझ लो आप रेस्टोरेंट वाले हो।
हाँ।
हाँ आप जैसे बहुत लोग हैं इस देश में और अनफॉर्चुनेटली अस्सी परसेंट जो रेस्टोरेंट लगाते हैं उनका तो स्ट्रगल ही होता है हर दिन।
करेक्ट। हाँ। यस।
अ, दुकान भाड़े पे ले लिया, इक्विपमेंट खरीद लिया, हाँ, खाना बना के बेचने का कोशिश कर रहे हैं, हाँ, पर आगे नहीं जा रहा है गाड़ी।
हाँ। यस. यस. यस.
तो मैं ऐसे बहुत सारे रेस्टोरेंट या बेकरी वालों के साथ काम करके वहाँ पे हमारा जो ब्रांड है, जैसे मैं WarmOven बोल रहा था, बेकरी वाला ब्रांड, KaatiZone करके हमारा एक रोल्स का ब्रांड है, 20 साल पुराना ब्रांड, एक ज़माने में क्यू एस आर चलाते थे, तो उसको हमने एक्वायर किया।
Okay. Hmm, hmm. ओके. ओके. यस.
ऐसे हमारे 10 ब्रांड है अलग अलग तरीके के।
Oh यस.
तो आपका किचन में से उस आपको हम रेसिपी, खाना बनाने का सब कुछ सिखाएंगे, वहाँ से आपको बना के आ, बेचना होगा, भेजना होगा डिलीवरी बॉय के साथ।
ओके. Hmm. Hmm.
ऑर्डर हम ला के देंगे, ऑर्डर हम ला के देंगे।
अच्छा।
वही रेंट है, वही आदमी है जो बनाने वाला।
हम्म। हम्म।
आपका जो ऑफलाइन का धंधा जो चल रहा है, कस्टमर जो आ रहा है, उसको आपको जो बेचना है बेचो, हाँ, बाकी का टाइम में आ, हमारा खाना बनाओ और ऑनलाइन बेचो, ऑर्डर हम ला के देंगे आपको।
ओके। ओके।
ये ऐसा ऐसा काम करते हैं रेस्टोरेंट वालों के साथ।
तो आप आप मुझे ये बता रहे हो कि मेरा खुद का रेस्टोरेंट है, जो मेरा फुटफॉल आ रहा है वो तो आते रहेगा, लेकिन मुझे आप एक्स्ट्रा ऑर्डर ला के दोगे स्विगी और ज़ोमैटो से, और उसके लिए आप मुझे चार्ज करोगे?
हाँ। हाँ। बिल्कुल। बिल्कुल। हाँ, मेरा खाना आप आपको चार्ज करेंगे। हाँ।
ओके, क्या होता है उसका यूनिट इकोनॉमिक्स थोड़ा बताएंगे मुझे?
हाँ, बिल्कुल बिल्कुल। अगर कस्टमर सौ रुपये दे रहे हैं, हाँ, उसमें से अप्रॉक्सीमेटली बीस रुपये Swiggy Zomato लेता है डिलीवरी करने के लिए, कस्टमर लाने के लिए, डिलीवरी करने के लिए।
ओके। ओके। हाँ। यस.
हाँ, आपका खाने का हिसाब रॉ मटेरियल का एक तीस परसेंट जाता है, तो पचास रुपये बच गया।
ओके। यस.
हाँ, वो पचास में से समझ लो हमने बीस टका रख लिया, वो बीस टके में आपको ऑर्डर ला के देंगे, उसका मार्केटिंग कराएंगे और सॉफ्टवेयर भी देंगे आपको ये सब मैनेज करने के लिए।
हम्म। ओके। हम्म। ओके।
हाँ, और हमारा बैक एंड में रेसिपी बनाएंगे, उसको प्रीमिक्स जैसा बनाएंगे, फ्रोज़न बनाएंगे, वो सब भी हम सब करके आपको देंगे।
हम्म। समझ गया।
आपको आपको उसको बना, फिर रेसिपी के हिसाब से आपको बना के बॉक्स में डाल के कस्टमर को भेजना होगा।
हम्म। तो आप मुझे ये बता रहे हो कि सौ रुपए का अगर माल बिकेगा तो मेरे हाथ में तीस रुपए बचेगा, बराबर?
हम्म। हाँ, समझ लो उतना बचता है।
अब लेकिन मैं अगर मेरा खुद का रेस्टोरेंट है, जब मैं खुद का माल बेचता हूँ, अगर मैंने सौ रुपए का माल बेचा तो मेरा तीस ही रुपए का मोटा मोटा खर्चा जाता है, मतलब ऑर्डर वगैरह मिला के सत्तर मेरे पास बचता है।
हाँ। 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 बिल्कुल बिल्कुल।
तो फिर मैं इस पे क्यों ना फोकस करूँ, मैं आपके साथ क्यों जुड़ूँ फिर?
तो आप रेस्टोरेंटियर हो ना, कितने साल से कर रहे हो?
हाँ जी। मैं अभी मतलब तीन चार साल तो लगते हैं किसी रेस्टोरेंट को ठीक ठाक बनाने के लिए।
तीन साल है ना? तो कितने ऑर्डर आते हैं दिन के?
दिन के नब्बे सौ ऑर्डर आते हैं।
कितने कितने दिनों से ऐसे चल रहे?
मतलब यूजुअली दो साल हो गए।
दो साल हो गए, है ना?
हाँ।
आप बहुत कोशिश कर रहे हो, आप धंधे वाले हो मेरे जैसे।
हाँ।
मैं तो रोज़ बहुत मेहनत करता हूँ अपना धंधे को आगे बढ़ाने के लिए, आप भी तो कर रहे होगे।
यस।
हाँ, फिर भी आपका नब्बे सौ ऑर्डर में धंधा बैठ गया।
यस। हम्म।
हाँ, उसके आगे नहीं जा रहे।
समझ गया।
दो साल से ऐसे ही चल रहा है, मेरे हिसाब से और दो तीन साल ऐसे ही चलेगा।
यस।
आप तो बहुत कोशिश कर रहे हो, उसके बाद भी कुछ नहीं हो रहा है दो साल से।
ओके। हम्म। हम्म।
अभी नया क्या निकालोगे?
हम्म।
आपने बहुत सब कुछ कर लिया।
हम्म।
हाँ। तो आपका वो जो बिजनेस है वो उसी नब्बे नब्बे सौ ऑर्डर पे चलेगा।
समझ गया।
हम जो ला के दे रहे हैं इसके ऊपर है, तो आपका जो तीस रुपये जो बचता है इसमें सीधा प्रॉफिट है।
अच्छा। हम्म। ओके ओके।
हाँ
कितने ऑर्डर ला के देते हो आप ऑन एन एवरेज किसी भी एक फ्रेश रेस्टोरेंट अगर मुंबई में अगर किसी किसी ने अगर आपके साथ टाई अप किया तो महीने के कितने ऑर्डर ला के देते हो, कितने का धंधा बनता है और कितना एडिशनल प्रॉफिट उसको मिलता है?
हाँ। देखो, हाँ हाँ, और दिन का बात करते हैं, दिन का बात करते हैं।
ऑन एन एवरेज भी बताए तो चलेगा। हाँ, दिन का बात करते हैं। यस।
हमारे दस ब्रांड है। हाँ, दस ब्रांड में आप लेट से इधर आपका यहाँ पे नवी मुंबई में खोल दिया मेरे साथ, दस ब्रांड में से तीस या चालीस ऑर्डर तो आपका आ ही जाएगा।
यस। हम्म। यस। यस।
हाँ, दस ब्रांड में से।
हम्म।
ये मैं हम हमारा स्विगी ज़ोमैटो का अंडरस्टैंडिंग, हम इतने सालों से जो कर रहे हैं, इतने सारे रेस्टोरेंट जो चल चल रहे हैं, उससे सीख के इतना तो हम लेके आ सकते हैं।
हम्म। यस। हम्म। आप प्रॉमिस कर रहे हो कि तीस से चालीस तो मिनिमम आ ही जाएंगे।
आ, हाँ, आ ही जाएगा। आ, हम ये सब डेटा देख के ही ऑर्डर क्या मेन्यू होता है, क्या कैटेगरी होता है, ये सब हम एनीवे डेटा देख के ही चालू करते हैं।
समझ गया।
आ, पर ये पार्टनरशिप है।
हाँ जी।
हाँ, हम ऑर्डर का लाने का कोशिश कर रहे हैं, पर आपको अच्छा खा, आपको रेसिपी फॉलो करके, एसओपी फॉलो करके, आपको वो खाना बना के अच्छा सा डब्बा में पैकेजिंग जो हम बोलते हैं उसी में डाल के, कस्टमर ने अगर let's say black forest cake मांगा तो उसको ब्लैक फॉरेस्ट केक ही भेजना पड़ेगा, गलती से दूसरा आइटम मत भेजो।
हम्म। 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 नहीं, वो तो गलतियाँ कभी कभी हो सकती है, बट मतलब कभी मैं जानबूझ के तो नहीं करूँगा।
हाँ, होता है। हाँ हाँ बिल्कुल, बट उसको मिनिमाइज करके जो जो हमारा जो प्रोसेस या रूल्स होते हैं उसको फॉलो कर को करोगे तो कोई कोई रोक नहीं सकता अपने को।
हम्म। हाँ। हाँ। तो ये जो आपने बताया कि तीस से चालीस ऑर्डर मुझे एक्स्ट्रा के आएंगी, उसका टिकट साइज एवरेज क्या होता है और मेरा कितना महीने का, दिन का महीने का कितना छूटेगा?
तो एवरेज तीन सौ से साढ़े तीन सौ का होता है।
ओके।
हाँ, तो तीस और चालीस ऑर्डर पकड़ लिया तो चालीस ऑर्डर, हाँ दस हज़ार पकड़ लो, उसमें से आपको तीन हज़ार बच गया जो पहले हमने हिसाब किया।
हज़ार रुपये का, दस हज़ार का, दस हज़ार का हो गया। समझ गया।
हाँ, तो मतलब ऑलमोस्ट नाइन्टी थाउजेंड
तो अगर मेरा नाइन्टी थाउजेंड मेरा महीने का एडिशनल एडिशनल आप करके दे रहे हो।
बच सकता है। हाँ, बच सकता है।
सही है।
हुँ।
तो मेरा किचन मेरा किचन रहेगा और आपके दस ब्रांड और हमारे पास आ जाएंगे, ऐसा वाला हिसाब किताब है।
बिल्कुल। हाँ। हाँ। हाँ, हाँ।
सही है।
सिंपल सा चीज़ है, आप दुकान में बड़ा मॉल में जाते हो, तो वहाँ पे अ, स्टोर इन स्टोर करके रहता है।
हम्म। करेक्ट।
शॉपर स्टॉप में जाओगे या बड़ा-सा दुकान में जाओगे अ, ज़ूडियो में जाओगे, बिग बाज़ार में जाओगे तो उसमें एक एक कोने हाँ, वैन उनका अलग से हाँ।
हाँ। हाँ। ग्लोबल देसी का ब्रांड रहेगा, वैन हुसैन का ब्रांड रहेगा, उस तरीके से। समझ गया, समझ गया, समझ गया, सही है।
स
तो मतलब कोई रेस्टोरेंट वाला अगर आपसे टाई अप करे तो वो मेरे ख्याल से पचास हज़ार से नब्बे हज़ार रुपये का एडिशनल प्रॉफिट एक महीने का कर सकता है। ये आप ये आप आसान शब्दों में बताना चाहते हो।
हाँ, बिल्कुल। हाँ, बिल्कुल, बन सकता है। उसका खर्चा निकल जाएगा, रेंट निकल जाएगा या सैलरी का खर्चा निकल जाएगा, उतना तो बना ही लेगा।
हम्म। और वो खुद के क्यों नहीं दस ब्रांड और खोलेगा, आपसे क्यों कनेक्ट करेगा? आप आप क्या उसको एडिशनल ला के दोगे?
देखो, ये ऐसा है कि सबको लगता है कि स्विगी, ज़ोमैटो में अगर लिस्ट कर दिया तो धंधा आ जाएगा।
हम्म।
हाँ। अ अभी जैसे इंटरनेट पे सबका वेबसाइट रहता है, गूगल पे, सबने अपना वेबसाइट बना लिया, पर जो आदमी गूगल का फर्स्ट पेज में आता है, उसी का सबसे ज़्यादा धंधा होता है और वो फर्स्ट पेज में आना सबसे मुश्किल चीज़ है।
हम्म। हाँ। करेक्ट। हाँ। हम्म। परफेक्ट है। हम्म। ओके।
हाँ, बड़ा-सा करोड़ों का धंधा बन गया जो कंसल्टेंट्स, एजेंसीज़ बन गए, जो आपका जो धंधे का गूगल में पहले पेज में लाने के लिए बहुत सारे लोग करते हैं।
हम्म।
हाँ।
हम्म।
अ, स्विगी, ज़ोमैटो में भी ऐसे ही है। कस्टमर आता है खाना ढूँढने के लिए, खाना ऑर्डर करने के लिए, हज़ारों लाखों रेस्टोरेंट है।
हम्म। हम्म।
आपका ही मार्केट में 200-300 मिनिमम अ, मिनिमम 300 से 700-800 रेस्टोरेंट रहेगा।
हम्म। हम्म।
छोटा मार्केट है तो कम रहेगा बट बहुत सारे कॉम्पिटिशन रहते हैं।
समझ गया।
इन सबसे आगे आप कैसे जाओगे? वो सब हमने इतने साल से ये करके, ये सब सीखा है, तो वो फ़ायदा है हमारे साथ काम करने में।
हम्म। समझ गया।
आप खुद लगाओगे तो लगाओगे पर कस्टमर को दिखा दिखा ही नहीं तो फ़ायदा क्या है?
एक्सपर्टीज नहीं आएगी।
एक्सपर्टीज़ नहीं आएगी।
तो आप ये बोल रहे हो कि कोई बंदा अगर खुद का ब्रांड डालेगा तो उसको पाँच छः ऑर्डर आएगी, आप उसको दिन का तीस से चालीस ऑर्डर ला के देने का हंड्रेड परसेंट गारंटी दे रहे हो।
हाँ।
समझ गया, सही है। इंटरेस्टिंग है। और ये बताइए, मतलब ये तो आपने बताया कि एग्जिस्टिंग रेस्टोरेंट है तो, और किसी को अगर, और इसके लिए क्या मुझे पैसा देना पड़ता है आपको ऑनबोर्ड होने के लिए?
तो थोड़ा-सा उतना ज़्यादा नहीं है। हाँ।
अच्छा, थोड़ा सा मतलब कितना?
हज़ारों में होगा। हाँ, नहीं लाखों में नहीं।
अच्छा, लाखों में नहीं है। तो जो मतलब कोई भी फ्रेंचाइज वाले लोग आते हैं और बोलते हैं कि अगर हम मेरे से फ्रेंचाइज लेनी हो तो बीस लाख रुपए दो, पच्चीस लाख रुपए दो, ऐसा कुछ नहीं है हिसाब किताब इसमें नहीं है।
नहीं, इसमें तो नहीं है उतना।
समझ गया। तो आप ऐसा नहीं बताते हो क्या कि बोर्ड मेरे नाम का लगना चाहिए, लाल कलर का, पीले कलर का बोर्ड लगना चाहिए, लाल कलर का फर्नीचर होना चाहिए, ऐसे कुछ नहीं करते हो आप लोग?
नहीं देखो, वो अ, फ्रेंचाइज़िंग में ऐसे ही होता है।
हम्म।
हाँ।
अगर तुम समझ लो मैं ब्रांड हूँ, मैं सालों से धंधा कर रहा हूँ, मैं फ्रेंचाइजी दे रहा हूँ, आपको नया धंधा करना है, आप मेरे पास क्यों आते हो?
हम्म। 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 धंधा समझने के लिए अब मेरे को बना बनाया कस्टमर चाहिए, उसके लिए मैं आ रहा हूँ।
धंधा समझ
मैं तो सबको यही बोलता हूँ कि अगर आपको फ्रेंचाइज लेनी हो तो ऐसे ही फ्रेंचाइज वाले से लेने चाहिए जो डंके के चोट पे जाके बोले कि तेरे लिए मैं मार्केटिंग करके दूंगा, तेरे को मैं कस्टमर ला के दूंगा, तभी तो तू मेरा फ्रेंचाइज लेना चाहिए, उसका नहीं तो नहीं लेना चाहिए।
हाँ, है ना? बिल्कुल। बिल्कुल।
माल तो सौ लोग बेच रहे हैं, तो क्या फायदा मेरा?
बिल्कुल, बिल्कुल। रेस्टोरेंट इंडस्ट्री में जो भी बंदा रेस्टोरेंट चालू करता है, उसका इरादा तो अच्छा खाना बेचने का एक बनाने का होता है, उसके बाद अच्छा खाना बेचने का होता है, उसके बाद कस्टमर आया तो उसको खुशी से बाहर निक बा बाहर भेजने का इरादा रहता है।
हम्म। यस। यस। हम्म। यस। हम्म।
हाँ, ये तो सब लोग यही कोशिश करते हैं।
करेक्ट।
हाँ, जब फ्रेंचाइजी लेते हो अ, पर सबसे ज़्यादा मुश्किल काम ये होता है कि सेल लाना, मार्केटिंग करना।
हम्म। हम्म। हम्म।
जैसे मैं पहले बोल रहा था ना, गला आवाज़ करना चाहिए रोज़, पैसा आना चाहिए धंधे में, वो सबसे मुश्किल काम है।
हम्म। हम्म।
जो भी फ्रेंचाइजी लेता है किसी से, फ्रेंचाइजी क्या बोलता है कि मेरा इसका बोर्ड येलो में होना चाहिए, ऐसे कलर का चेयर होना चाहिए, लाइट ऐसा होना चाहिए, वो कोने में एक कुछ ऐसा प्लांट रख दो, हाँ, डेकोर ऐसा होना चाहिए, हाँ, ये सब बोलते हैं।
हम्म। चेयर होना चाहिए। हम्म। हम्म। हम्म।
और खाना ऐसा बनाओ, किचन ऐसा क्लीन करो, टेबल ऐसा क्लीन करो, ऑपरेशनल मैनुअल करके ये सब देते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
कोई भी अ, सेल कैसा करना है सिखाता नहीं है।
हम्म।
वैसे सेल्स तो बहुत ही मुश्किल है, कोई स्कूल आप डिग्री करने जाओगे तो भी कोई सेल्स नहीं सिखाता है।
हम्म।
सेल्स में आप सोचोगे तो एमबीए सेल्स में होता नहीं, एमबीए होता है मार्केटिंग में, एमबीए होता है फाइनेंस में, ऑपरेशंस में।
हम्म। हम्म। ऑपरेशंस में, फाइनेंस में, हाँ।
सेल्स तो आदमी को करके ही सीखना पड़ता है। हाँ, और ये जो रेस्टोरेंट का फ्रेंचाइजी होता है, जिसी से भी फ्रेंच जिससे भी कोई आदमी फ्रेंचाइजी लेता है, कोई भी सब लोग यही बोलते हैं कि सेल आ जाएगा आप ये सब करोगे तो।
परफेक्ट, क्या बोल दिया आपने, सही है। हम्म। हम्म। हम्म।
पर सेल कैसा लेके आएंगे, कितना ऑर्डर लाएंगे, कैसे एक्सपर्टीज है उनका, कितना मदद करेंगे, कोई नहीं करता है, राइट?
हम्म। हम्म। हम्म।
आपने बोर्ड येलो में लगा दिया, इसका मतलब ये थोड़ी है कि कस्टमर आ जाएगा कल।
हम्म। हम्म।
आदमी ब्रांड से फ्रेंचाइजी लेता है धंधा लाने के लिए।
बराबर है।
हाँ, हमारे देश में ब्रांड्स की कमी है और जिस जो किसी ब्रांड का आप फ्रेंचाइजी लेते हो, ब्रांड इतना स्ट्रांग नहीं है कि कस्टमर उसको ढूंढते हुए आ जाएगा।
हम्म। हम्म। और अ, मतलब है जैसे डोमिनोज हो गया, मैकडी हो गया, सबवे हो गया, तो दो दो करोड़ की फ्रेंचाइज बनती है और फिर वो अठारह महीने में, चौबीस महीने में उसका टर्न अराउंड हो भी जाता है।
हाँ, हाँ। हाँ। हाँ।
वो तो कस्टमर लाके देते हैं, बट छोटे फ्रेंचाइज नहीं लाके दे रहे।
देखो हाँ, हाँ, हाँ। देखो ये सब एक्चुअली फ्रेंचाइजिंग कहाँ चालू हुआ था?
हाँ।
अमेरिका में चालू हुआ था।
हाँ।
हाँ, बोलते हैं कि almost 40-50% of franchising food industry में होता है।
हाँ।
हाँ, और अमेरिका में सबसे बड़ा फूड कंपनीज आप जो भी देखोगे फ्रेंचाइजिंग से ही चलता है।
हम्म। मैकडोनल्ड्स उसी से चला।
मैकडोनल्ड्स का चालीस हज़ार दुकानें हैं, उसमें से पैंतीस हज़ार फ्रेंचाइजीज है।
हम्म। हम्म।
हाँ, इंडिया में क्या किया उन्होंने, दो मास्टर फ्रेंचाइजीज बनाए, हाँ, इंडिविजुअल फ्रेंचाइजीज नहीं दिया।
बराबर। करेक्ट।
डोमिनोज का भी वही है, हजारों फ्रेंचाइजी से इंडिया में मास्टर फ्रेंचाइजी बनाया जुबिलेंट के साथ।
हम्म। एक ही है। यस।
हाँ, आ, बाकी जो भी आप ब्रांड देखो अमेरिका में जहाँ पे फूड फ्रेंचाइजिंग चालू हुआ है, सब सब लोग फ्रेंचाइजिंग पे ही चलाते हैं, क्योंकि इसमें ऑपरेशंस चलाने के लिए वो लोकल एंटरप्रेन्योर का एक्सपर्टीज चाहिए, हाँ, आ, वो पैशन चाहिए।
हम्म। एक्सपर्टीज। हम्म।
जो आप जो रेस्टोरेंटियर के बात कर रहे हो ना, वो दिल से दिल से धंधा करने वाला चाहिए, राइट?
करेक्ट।
दिल से खाना बनाने वाला नहीं, दिल से धंधा करने वाला।
हम्म। हम्म।
दिल से खाना बनाने वाले को शेफ बोलते हैं, दिल से धंधा करने वाले को रेस्टोरेंटियर बोलते हैं।
करेक्ट। रेस्टोरेंट वाला बराबर है, सही है।
हाँ, तो वो फ्रेंचाइजिंग में वो वो आदमी का ज़रूरत बहुत ज़्यादा है, तो सब लोग वही करते हैं।
हम्म। हाँ।
पर वहाँ पे क्या हुआ, मैकडोनल्ड्स पचास साठ साल पहले बना था, तो बहुत बड़ा ब्रांड बन गया।
हम्म। हम्म।
आप यही बिल्डिंग को अगर मैकडोनल्ड्स का जो गोल्डन आर्चेस बोलते हैं उसका लोगो इधर लगा दिया तो लाइन लग जाएगा।
करेक्ट। हाँ।
हाँ, पर WarmOven हमारा ब्रांड का लगाओगे तो इतना कुछ वहीं लाइन नहीं लगेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
हमारे जैसे सारे फूड फ्रेंचाइजीज है इंडिया में।
हम्म।
बिगेस्ट डिफरेंस यही है कि हम हमारा ऑनलाइन एक्सपर्टीज यूज़ करके डेली ऑर्डर ला के देते हैं मैं हमारे फ्रेंचाइजीज को, और डेली रियल टाइम में उसको फीडबैक भी देते हैं कि कहाँ इम्प्रूव करना चाहिए।
हम्म। समझ गया। हम्म। हम्म। हाँ।
कल जितना कल चालीस ऑर्डर किया उसमें से चार कस्टमर ने आपको फाइव स्टार रेटिंग दिया, एक कस्टमर ने वन स्टार रेटिंग दिया।
सही है। हम्म। हम्म।
वन का वन स्टार इसीलिए दिया क्योंकि उसने तीन आइटम ऑर्डर किया, उसमें आपने दो आइटम भेजा, एक आपने भूल गया।
हम्म।
हाँ, तो अभी अगले बार ये गलती कैसे आप रोकोगे? ऐसे टाइप का हम डेली आपका जो धंधा होता है उसका डेटा देख के फीडबैक देते हैं ताकि इम्प्रूव करें।
इम्प्रूवमेंट समझ गया।
इम्प्रूव इम्प्रूवमेंट से ही आगे बढ़ता है ना धंधा।
समझ गया, समझ गया।
तो
कैसे आइडिया आया था आपको इस बिजनेस का?
सर हम हमारा जर्नी काफ़ी अलग है। आ, करीब 2010-11 के टाइम में मेरे और पार्टनर्स हैं, तो हम लोग बाकी लोगों का फ्रेंचाइजी लिए थे, तो वो उनका फ्रेंचाइजी चलाए थे ऑफलाइन वाला।
हम्म। हम्म। ओके। हम्म। ओके।
हाँ, बैंगलोर में बारिश बहुत होती है, हाँ, तो साल में तीन चार महीना बारिश होता है या दो तीन महीना जो भी है।
हम्म। हम्म।
शाम को बारिश हो गया तो कस्टमर अंदर नहीं आएगा। केक शॉप का ही धंधा था, तो कस्टमर अंदर नहीं आएगा।
हाँ, हाँ।
हम ये दुकान हो गया सबसे मेन रोड पे, हज़ारों रुपए, लाखों रुपए का रेंट और बारिश हो गया तो कस्टमर नहीं, उस उस महीना हमारा घाटा होता था।
हम्म।
हमा हमारा लक अच्छा था कि तब हम नौकरी वोकरी करते थे तो थोड़ा सैलरी से पैसा दे सकते थे।
हम्म। हम्म।
हाँ। तो फिर एक दिन पता एक दिन हमारे हमको ये समझ में आया कि जो आदमी दुकान में आता है वो छोटा सा पचास रुपए का कप केक या पेस्ट्री खा के जाता है, जो जिसको हज़ार रुपए का केक खरीदना है खरीद के घर लेके जाता है।
हम्म। हम्म।
तो फिर हमने चालू किया था WarmOven को एक डिलीवरी ओनली के केक बिजनेस करके।
ओके।
ये स्विगी जोमेटो के पहले खुद डिलीवर करते थे।
हाँ।
धीरे धीरे तीन चार किचन हमारा खुद के लगाए थे।
हम्म।
हाँ, आ, हम इसमें इन्वॉल्व नहीं थे, मतलब फुल टाइम नहीं थे।
ओके। हम्म हम्म।
हाँ, बाकी और कुछ कर रहे थे। बीच में फूड डिलीवरी बहुत बड़ा हो गया था।
यस।
हाँ, तो वो ज़माने में मैं ओला में नौकरी कर रहा था।
यस।
तो ओला ने आ, ओला में एक्चुअली मैंने ज्वाइन करा किया था। ओला जब फूड पांडा करके एक फूड डिलीवरी कंपनी एक्विजिशन हुआ था, स्विगी जोमेटो जैसे ही था।
एक्वायर एक्विजिशन हुआ था।
वो टाइम पे बहुत सारे फूड डिलीवरी कंपनी थे।
यस।
टाइनी ऑल करके एक था, रनर करके था, फिर उबर ईट्स था, स्विगी था, आ, और भी थे, फूड पांडा था।
यस।
तो ओला ने फूड पांडा को ख़रीदा था, तो हम तब मैं ओला में था।
ओके।
हाँ, तो मैं फूड बिजनेस में इन्वॉल्व था। आ, फिर ओला ने भी क्लाउड किचन सेटअप किया था, उसमें भी इन्वॉल्व था। तो 2019 में हमको लगा कि ये हमारा जो पार्ट टाइम जो धंधा हमने चालू किया था, तब तक 10-11 किचन हो गया था।
हम्म। परफेक्ट।
हाँ, प्रॉफिट से ही एक और किचन ऐड करते थे धीरे धीरे, जब ज़रूरत पड़ा खुद के जेब से पैसा डालते थे, तो बड़ा हो गया था।
हम्म।
फिर हमको लगा कि यार इसको ये तो बहुत बड़ा बिजनेस बन सकता है।
यस।
फिर चालू किया। आ, फिर KaatiZone करके ब्रांड था, 2004 में चालू हुआ था। वो आ, उसका कुछ इश्यूज थे तो वो बंद होने को आ रहा था, तो उसको हमने ख़रीद लिया।
परफेक्ट।
हाँ, तो उसको भी हमारे किचन से ऐड किया।
हाँ।
तो धीरे धीरे एक ही किचन से सारे ब्रांड्स हमने ऐड करना चालू किया था। फिर कोविड आया। कोविड एक्चुअली हमारे लिए अच्छा था क्योंकि कस्टमर घर बैठे बैठे ऑर्डर करता था और बाकी लोग बंद थे रेस्टोरेंट।
हम्म।
पर कोविड के टाइम में एक चैलेंज था। हमने हैदराबाद पुणे में, हम बैंगलोर में थे तब तक, कोविड के जस्ट पहले पुणे और हैदराबाद में हमने लॉन्च किया था।
यस।
और बैंगलोर में बैठ के लॉकडाउन में वहाँ के किचन चलाना बहुत मुश्किल होता था।
हम्म।
तो हमने थोड़ा बहुत टेक वेक सॉफ्टवेयर वगैरह बना लिया था, पर बहुत मुश्किल होता था। तो तभी ये समझ में आया था कि आ, शायद पूरा इंडिया में अगर एक्सपेंड करना होगा तो खुद से नहीं होगा।
हम्म। करेक्ट।
हाँ, जैसे मैं बोल रहा था, फिर हमने थोड़ा देखा, पढ़ाई किया कि दुनिया में क्या होता है।
हम्म।
फिर ये समझ में आया कि फूड बिजनेस जो भी स्केल करता है आ, वो तो सिर्फ फ्रेंचाइजिंग के थ्रू करता है। फिर हमने चालू किया था, हमसे सबसे पहला पार्टनर मैंगलोर में था।
ओके।
आ, आ, एक लेडी थी जो कॉरपोरेट में जॉब करती थी, कोविड के टाइम में बैंगलोर से मैंगलोर शिफ्ट कर गई थी, उसका घर वहीं से थी।
ओके।
And if not for her, हमारा view of franchising would have been different.
Hmm.
We were extremely lucky with her को उसने ऐसा ऑपरेशन चलाया जो अभी तो हमें शर्म आता है कि हम ऑपरेशंस का धंधा चलाते थे।
Okay. हम्म। Got it.
आज के दिन पे वहाँ पे WarmOven का 4.6, 4.7 का रेटिंग होता है आ, और वो आगे जाता है, हर क्वार्टर में बढ़ता जाता है, हजारों कस्टमर ने रेट किया, तो आ, उतना अच्छा धंधा किया उसने।
हम्म। समझ गया।
तो फिर हमें लगा कि यार ऐसे लोगों को और हम पार्टनर करेंगे तो सबका फ़ायदा होगा, तो आगे जा सकते हैं।
सही है। हम्म। सही है।
तो आ, ये हमारा जर्नी है। तो आप बीच में 2-3 साल फूड पांडा में थे, मेरे मेरे जो बाकी के कोलीग्स
तो आपका जो एक्सपर्टीज रहा है वो पूरा का पूरा फूड वाला ही रहा है, मतलब किस तरीके से फूड का मतलब सर्च इंजन कैसे काम करता है, तो आपने फूड पांडा में देखा, ओला में देखा, उसी का एक्सपर्टीज लेके आपने खुद का चालू किया कि कैसे टॉप कीवर्ड ढूंढना है, इसलिए आप बोलते हो कि <laughs> ब्लैक फॉरेस्ट को ब्लैक फॉरेस्ट ही रखना चाहिए।
हाँ। बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल। हाँ, नहीं इतना मतलब ये एक चीज़ भी नहीं है, बहुत सारे और चीज़ें हैं।
हम्म। हम्म। हाँ, बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारी, मतलब मैं जस्ट एग्जांपल।
मेरे मेरे बाकी भी पार्टनर से, धंधा तो एक आदमी से नहीं चलता है ना, पूरा टीम से चलता है।
हाँ। करेक्ट, करेक्ट, यस, यस।
अगर रेस्टोरेंट बना रहे हो तो उसमें शेफ भी चाहिए, कस्टमर से बात करने वाला भी चाहिए।
हम्म।
ऐसे ही मेरा भी टीम है, मेरे पार्टनर से जो पहले रिटेल पॉस सिस्टम बनाते थे अमेरिकन क्यूएसआर्स के लिए, सप्लाई चेन सॉफ्टवेयर बनाते थे, फूड का सर्च इंजन नहीं, रिटेल का सर्च इंजन, अमेजॉन फ्लिपकार्ट में काम कर चुके थे।
हम्म। ओके। बढ़िया।
फिर आ, थोड़ा खाने वाले भी है, रेस्टोरेंट रेस्टोरेंट जो चला चुके हैं, होटल मैनेजमेंट वाले, ऐसे वाले बंदे भी हैं हमारे टीम में।
हम्म।
जोमेटो स्विगी के लोग हैं, और जो लोग ये फ्रेंचाइजी एंटरप्रेन्योर के साथ जो आ, काम कर चुके हैं, ऐसे लोग भी हैं।
परफेक्ट। हम्म।
तो ये सब जो ये रेसिपी होता है, ये रेसिपी होता है।
ऐसे भी लोग हैं। सही है। हाँ, recipe for good restaurant business.
हाँ हाँ हाँ, recipe for good restaurant business. तो ये पूरा सारे इंग्रेडिएंट्स अभी जम गए।
हम्म। अच्छा तो गौतम भाई, एक चीज़ मेरे से छूट गई थी, आपने रेसिपी बोला तो मुझे याद आया, आपने मेरे ख्याल से inventory management is a big big challenge और आपने बताया कि आपके 10 एक ही लोकेशन पे 10 होते हैं।
हाँ हाँ। हाँ।
तो आप इन्वेंट्री कैसे मैनेज करने के लिए बोलते हो किसी रेस्टोरेंट वाले को? कैसे मैं इन्वेंट्री पे ट्रैक रखूँ माइंड में, थंब रूल से कि मेरा इन्वेंट्री ठीक रहे।
हम्म,
सबसे ब- बर्बाद तो वो चीज़ है कि मैंने इन्वेंट्री लाया और बर्बाद हो गया, ना मेरे पेट में गया ना तेरे पेट में गया।
हाँ। देखो हमारा मॉडल में वो इश्यू नहीं है, क्योंकि बेकरी जो है समझ लो, बेकरी बनता है प्रीमिक्स से, जिसका शेल्फ लाइफ होता है छः महीने का।
हाँ। हम्म। यस। ओके।
हाँ, ये बड़े बड़े कंपनी से आता है, पिल्सबरी जो आटा बेचता है वही केक का Premix बेचता है।
हम्म। हम्म। Correct. Cake. यस.
हाँ, तो उसमें वेस्टेज और ये सब प्रॉब्लम नहीं होता है।
हम्म।
आप ये ले लो KaatiZone रोल्स या हमारा जो मोमो है, ये सब का भी इन्वेंट्री बनता है एक बड़ा फूड प्रोड्यूसिंग फैक्ट्री में, जो हमारा खुद का नहीं, हमारे पार्टनर्स है।
Yes. हम्म। हम्म। हम्म।
हम रेसिपी डिज़ाइन करते हैं।
हम्म।
जैसे ये मोबाइल फ़ोन हो गया, ये तो वन प्लस का फ़ोन है, हाँ, पर बनता है किसी और का फैक्ट्री में।
हम्म। करेक्ट। करेक्ट।
हाँ, तो डिज़ाइन रेसिपी हमारा है और हम किसी पार्टनर से बनवाते हैं और ये वाला इन्वेंट्री आपके पास आपको ख़रीदना पड़ेगा, आप रखते हो।
हम्म। परफेक्ट।
तो ये रेडीमेड मेड टू क्या रेडीमेड होता है, आपको बस कुक करना है, रीकुक करना है, हाँ रीकुक करना है, रीहीट करना है।
कुक करना है, रिकुक रिकुक करना है, रीहीट करना है। तो कितना प्रतिशत इन्वेंट्री मतलब खराब होता रहेगा ऑन एन एवरेज?
बहुत ही कम, because दोनों तरीके के जो इन्वेंट्री होते हैं, ये तो लॉन्ग शेल्फ लाइफ वाले होते हैं, हाँ, छः से बारह महीने का शेल्फ लाइफ होता है, तो वेस्टेज तो बिल्कुल होगा नहीं।
हम्म। हाँ। हम्म। समझ गया।
हाँ, बिकॉज़ ये ऐसा नहीं कि आलू प्याज जैसा या टमाटर जैसा कि ख़रीदा और दो तीन दिन में ख़राब हो गया।
अच्छा, ये समझते हैं कि मान के चलते कि मैंने आपके साथ टाई अप किया और मैंने इन्वेंट्री लिया, मान के चलते लाख रुपए का इन्वेंट्री लिया।
हाँ। हाँ।
अब बाय चांस ऑर्डर ही नहीं आया और इन्वेंट्री मेरे पास ही है, या फिर ऑर्डर आया मैंने प्रोसेस नहीं किया, मेरे में नहीं है वो क्षमता, मेरे से गलती होगी आपसे टाई अप करके, क्या आप मेरा माल वापस लेते हो?
हाँ। हाँ। हम्म। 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 सर अभी तक तो ऐसे कुछ प्रॉब्लम नहीं हुई है।
अच्छा।
एक लाख का इन्वेंट्री मतलब अ, अ, अगर सब अच्छा चलता है तो एक महीने में बिक जाएगा।
समझ गया।
हाँ, ये तो बारह महीने का इन्वे बारह महीने का लाइफ रहता है, तो उतना तो बिक ही जाता है।
हाँ।
हाँ, अगर हम ऑनलाइन के थ्रू बिका नहीं तो आपका एनीवे ऑफलाइन फुटफॉल तो आता रहता है।
बिक ही जाता है। हम्म।
हम आपको रोकते नहीं, अगर उधर बेचना है तो बेच सकते हो।
बेच सकते हो, बट अगर वापस करना रहेगा तो आप लोगे वापस?
हाँ, तो हाँ, अगर ज़रूरत पड़ेगा तो बिल्कुल हम तो हाँ, इस हम तो एक्चुअली हमारा पार्टनर्स को फ्रेंचाइजी नहीं, हम हम जिससे भी पार्टनर करते हैं ना उसको पार्टनर बोलते हैं, फ्रेंचाइजी नहीं बोलते हैं।
लेंगे। हम्म। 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 समझ गया।
हाँ, एंड ये काफ़ी सोच के लगाया वाला नाम, क्योंकि आप फ्रेंचाइजी बोलते हो तो ये दो अलग पार्टी हो गया।
हाँ।
मैंने आपको ये ब्रांड दे दिया फिर अब उसके बाद आपका प्रॉब्लम है, मैं ब्रांड हूँ, आपको मेरी बात सुनना है, ऐसे चल।
हम्म। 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 समझ गया।
हम पार्टनर है, आप अगर अच्छा करोगे तो जो पचास रुपये जो बचता है उसमें आपका शेयर है, मेरा शेयर है।
करेक्ट।
आप जितना अच्छा करोगे मैं मेरे लिए उतना अच्छा है।
हम्म हम्म हम्म।
तो अगर गलती से मेरे वजह से या आपके वजह से अगर चला नहीं है तो हाँ हम सॉल्व कर लेंगे।
हम्म। वा, वापस वापस कर ले परफेक्ट है।
हाँ।
तो मतलब विन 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 सिचुएशन वाला मतलब स्विगी जोमेटो भी जीतता है कस्टमर भी जीतता है आप भी जीतते हो और रेस्टोरेंट पार्टनर भी जीतता है ऐसा वाला मॉडल आपने बनाया।
पार्टनर हाँ।
बहुत बढ़िया मुझे अच्छा लगा ये मॉडल सुन के पहली बार मैंने ये मॉडल देखा तो अच्छा लगा। अ, और बहुत कुछ सीखने को मिला आज हमें Dhande Ki Baat पे कि किस तरीके से स्विगी जोमेटो का यूज़ करके तुम अपने धंधे को बढ़ा सकते हो। कितना मायने रखता है कि मेरा इमेजेस कैसा हो, कितना मायने रखता है कि मेरा आइटम का नाम कैसे हो, कितना मायने रखता है कि मैं वहाँ पे एड्स कैसे चलाऊँ। और अगर स्विगी जोमेटो वाला मैनेजर आपको अगर हेल्प नहीं कर रहा है तो उसके थोड़े से कान पकड़ो, उसको थोड़ा सा अच्छे से खाना खिलाओ और बोलो भैया मुझे मेरा डेटा निकाल के दे, क्योंकि डेटा के बेसिस पे जब तुम अपना डिसीजन लोगे तो तुम्हारा स्विगी जोमेटो पे धंधा रोलिंग हो जाएगा। और सर ने एकदम ज़बरदस्त गोल्डन स्टेटमेंट दिया है कि शेफ ने दिल से खाना बनाना चाहिए और धंधे वाले ने दिल से धंधा करना चाहिए और गले में हमेशा आवाज आना चाहिए।
आना चाहिए।
<laughs> सही है।
ये सब के बाद अगर स्विगी ज़ोमैटो वाला आपको डेटा नहीं देता है तो हमारे पास आओ, हम आपको मदद करेंगे।
हाँ। <laughs> सही है, सही है। आपको अगर कुछ भी स्विगी जोमेटो के ऊपर से अगर आपको कुछ भी डाउट हो, आपका अगर रेस्टोरेंट नहीं चल रहा हो, फुटफॉल बनाने का टाइम हो, ऑनलाइन बेचने का अगर आपको कुछ भी सवाल हो तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिखिए। मैं और सर दोनों मिलके आपके सारे के सारे जवाब देंगे। लगे तो अगर वन ऑन वन कॉल भी करना है तो अपन कर लेंगे, लेकिन मेरा ये इंटेंट है, गौतम भाई को यहाँ पे बुलाने का इंटेंट यही था कि आप सभी का एक मास्टर क्लास बने स्विगी और जोमेटो पे। तो मेरे ख्याल से आज जो मास्टर क्लास हो गया है, हम लोग दिल से गौतम भाई को धन्यवाद बोलेंगे कि आप Dhande Ki Baat पे आए, अपने धंधे की बात करी और सबको खुश कर दिया। गौतम भाई बहुत बहुत धन्यवाद आपका Dhande Ki Baat पे आने के लिए।
धन्यवाद।
हम आपको फिर से बुलाएंगे क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि छोटे से टाइम में आपने आपका छोटा सा ही जर्नी शेयर किया है, बहुत कुछ है आपसे और सीखने के लिए। आपको बार बार बुलाते रहेंगे, हक से बुलाएंगे और हक से Dhande Ki Baat करेंगे।
बिल्कुल, बिल्कुल। बहुत खुशी हुई बात करके।